हेलो एस्पायरेंट्स, कैसे हो सब? बढ़िया। आज अपन स्टार्ट करने वाले हैं NEET 2024 के लिए अपनी एक नई शुरुआत, ठीक है। और ये शुरुआत आज ऐसा नहीं है कि मतलब जो जोश आपके अंदर जो आज है वो कम नहीं होना चाहिए। जब तक NEET 2024 फोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो आपको क्या करना है, रेगुलर रहना है। जो जोश आज आपके अंदर है, ठीक है, वो पूरी साल आपको मेंटेन रहना चाहिए। बाकी टाइम टू टाइम मैं आपकी आग के अंदर की आग है उसको सुलगाता रहूंगा और आपकी आग जो है उसको और बड़ा करता रहूंगा, ताकि आप जो है NEET दो, NEET 2024 तक आप क्या है मोटिवेटेड रहो। तो दो लाइनों के साथ में, ठीक है, स्टार्ट करेंगे अपने बैच को, ठीक है। जो लोग आपके रिश्तेदार, आपके दोस्त, ठीक है, आपको ये बोलते हैं कि तेरे से नहीं होगा, तेरे से NEET नहीं हो सकता, तो अपने मन में एक बात सुनो, अपने मन को एक बात बोलो कि कुछ देर की खामोशी है फिर कानों में एक शोर आएगा। कि कुछ देर की खामोशी है फिर कानों में एक शोर आएगा, तुम्हारा तो सिर्फ वक्त है हमारा दौर आएगा। तो ठीक है ना, तो इससे स्टार्ट करते हैं अपने बैच को, अपनी क्लास को। तो पहला टॉपिक अपना है वो है ह्यूमन रिप्रोडक्शन। ह्यूमन रिप्रोडक्शन आप सबका फेवरेट टॉपिक है, आप सबका फेवरेट चैप्टर है, तो इसको स्टार्ट करेंगे। देखो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये इंपॉर्टेंट है ही, आपकी जिंदगी के लिए भी इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर, है ना। तो इसके अंदर, इस लेक्चर के अंदर अपन करेंगे इंट्रोडक्टरी पार्ट, जो इंट्रोडक्शन वाला जो पार्ट है वो अपन करने वाले हैं इस लेक्चर के अंदर। तो इंट्रोडक्शन क्या है भाई? सबसे पहली बात तो ह्यूमन रिप्रोडक्शन कैसा रिप्रोडक्शन है भाई? एसेक्सुअल की सेक्सुअल, ठीक है। ह्यूमंस जो है आप और मैं, ठीक है, ह्यूमंस, ठीक है, ह्यूमंस कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं, सेक्सुअली या फिर एसेक्सुअली करते हैं, ये मुझे बता दीजिए जल्दी से। तो कैसे करते हैं जी? सेक्सुअली करते हैं। कैसे करते हैं, कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं? सेक्सुअली, ठीक है जी, बिल्कुल सेक्सुअली करते हैं, ठीक है। सेक्सुअली का मतलब क्या हुआ, ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मतलब क्या होता है कि भाई क्या है, दो पेरेंट्स की जरूरत पड़ेगी, मेल मेल प्लस फीमेल, ठीक है, मेल प्लस फीमेल, दोनों की जरूरत अपन को पड़ेगी और दोनों को क्या क्या करेंगे, गेमिट बनाएंगे जी। क्या बनाएंगे? गेमिट फॉर्मेशन होगा। क्या होगा? गेमिट, ठीक है। मेल भी चाहिएगा अपन को, फीमेल भी चाहिए होगी। मेल गेमिट बनाए, मेल क्या बनाएगा? गेमिट बनाएगा, फीमेल भी गेमिट बनाएगी, दोनों गेमिट को आपस में मिला देंगे तो क्या मिलेगा? जाइगोट बनेगा, और वही जाइगोट फिर एम्ब्रियो में डेवलप होगा और वही एम्ब्रियो फिर क्या है, बच्चा बन जाता है। तो इस चैप्टर के अंदर अपन यही करेंगे। पहले क्या समझेंगे अपन, पहले अपन मेल रिप्रोडक्टिव जो स्ट्रक्चर है कि मेल के अंदर कौन कौन से रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है उनको समझेंगे, उसके बाद में फीमेल के रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर समझेंगे, फिर मेल से अपन गेमीट बनवा लेंगे, फीमेल से अपन गेमीट बनवा लेंगे, उसके बाद में दोनों गेमीट को मिला देंगे आपस में और क्या हो जाएगा, फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। फर्टिलाइजेशन होने के बाद में क्या बन जाएगा, जाइगोट बन जाएगा, और जाइगोट बनने के बाद में क्या होगा, प्रेगनेंसी स्टार्ट हो जाएगी। प्रेगनेंसी स्टार्ट होगी, नौ महीने की पूरी जर्नी जर्नी पढ़ेंगे कि इस महीने में क्या होगा, इस महीने में क्या बनेगा, इस महीने में क्या बनेगा, और उसके बाद में नौ महीने बाद क्या हो जाएगा, बच्चा हो जाएगा। तो बात करते हैं, स्टार्ट करते हैं अपन, ठीक है। देखो अब मैंने आपको सेक्सुअली बता दिया कि गैमीट बनते हैं, ये यहां तक बात क्लियर है। एक चीज और आती है, मैं ये जो ह्यूमंस है वो कैसे होते हैं, वीवीपेरस होते हैं। कैसे होते हैं जी? वीवीपेरस होते हैं। कैसे होते हैं? वीवीपेरस। कैसे होते हैं? वीवीपेरस, वीवीपेरस। वीवीपेरस का मतलब क्या है? वीवीपेरस का मतलब क्या होता है? देखो वीवीपेरस का मतलब यह होता है जो बच्चों को जन्म देते हैं, जो बच्चों को जन्म देते हैं उनको वीवीपेरस बोलते हैं। जो यंग वंस प्रोड्यूस करते हैं, यंग वंस, यंग वंस प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, उनको क्या बोलते हैं? उनको क्या बोलते हैं? वीवीपेरस बोलते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया कि भाई जो बच्चों को जन्म देंगे उनको वीवीपेरस बोल देंगे, और जो अंडे देंगे उनको क्या बोल देंगे? ओवीपेरस बोल देंगे, ठीक है। अब ह्यूमंस अंडे देते हैं या फिर बच्चे देते हैं? बच्चे जन्मते हैं ना, ठीक है, तो वीवीपेरस हो गए, बिल्कुल ठीक बात है। चलो अब देखो, अब अपन पढ़ेंगे क्या? अब अपन पढ़ेंगे सेक्सुअल स्ट्रक्चर्स पढ़ेंगे अपन, ठीक है, सेक्सुअल ऑर्गन्स पढ़ेंगे, ठीक है। चलो देखो सेक्स ऑर्गन की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो दो टाइप के होते हैं सेक्स ऑर्गन जो है वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है प्राइमरी सेक्स ऑर्गन और एक होते हैं सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन, ठीक है। ये दोनों में फर्क क्या है? दो टाइप के सेक्स ऑर्गन होते हैं जी, कैसे कैसे? एक होते हैं primary, primary, primary sex organ और एक होते हैं secondary sex organ, secondary sex organ, ठीक है। प्राइमरी नाम से ही पता लग रहा है कि प्राइमरी मतलब ये तो चाहिए ही चाहिए, अब ये तो चाहिए ही चाहिए, इसकी तो जरूरत तो उनको पड़ेगी ही पड़ेगी, ये तो प्राइमरी चीज है, ये तो चाहिए अपन को। और सेकेंडरी क्या है कि भाई ये क्या है, सहायता करेगी किसी भी चीज में, क्या है ये तो सेकेंडरी है, ठीक है, ये सेकेंडरी है, लेकिन प्राइमरी वाली तो अपन को चाहिए ही चाहिए। अब प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होते कौन से हैं वो बता दूं मैं आपको। प्राइमरी सेक्स ऑर्गन दोस्त कौन से होते हैं? प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होते हैं क्या? टेस्टिस, टेस्टिस और ओवेरी, और ओवेरी। अब टेस्टिस किसके अंदर होते हैं? टेस्टिस होते हैं मेल के अंदर। किसके अंदर? मेल के अंदर क्या होते हैं जी? टेस्टिस होते हैं। और ओवेरी किसके अंदर देखने के लिए मिलेगी? फीमेल के अंदर। फीमेल के अंदर अपन को क्या दिखती है? ओवेरी, ठीक है। तो आपको पता लग गया कि भाई सेक्स ऑर्गन कितने कैसे होते हैं। सेक्स ऑर्गन जो है वो दो प्रकार के होते हैं, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन और secondary sex organ. Primary sex organ जो है वो दो प्रकार के होते हैं, ठीक है, एक टेस्टिस, ठीक है, और एक ओवेरी, ठीक है। टेस्टिस किसके अंदर होंगे? मेल के अंदर टेस्टिस होंगे, फीमेल के अंदर क्या होगी? ओवेरी होगी। यहां तक बात क्लियर हो जानी चाहिए, ठीक है।
अब बात करेंगे अपन किसकी, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात कर लेंगे। ये अपना इंट्रोडक्टरी पार्ट हो गया, अपने इंट्रोडक्शन की बात कर ली। अब अपन पहले पढ़ेंगे मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ेंगे, उसके बाद में फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ेंगे, ठीक है। मेल से अपन गेमिट ले लेंगे, फीमेल से फिर गेमिट ले लेंगे, दोनों को मिला देंगे और प्रेग्नेंट करवा देंगे, उसके बाद में बच्चा पैदा करवा देंगे। ये पूरी प्रोसेस अपन इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। तो पहले अपन पढ़ लेते हैं मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात कर लेते हैं। Male reproductive system, male reproductive reproductive system, ठीक है जी। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात कर लेते हैं। चलो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर अपन क्या क्या पढ़ने वाले हैं वो मैं बता दूं, क्या क्या होता है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर वो देख लो क्या क्या होता है। तो सबसे पहले क्या होता है, टेस्टिस। सबसे पहली चीज तो क्या होती है जी, टेस्टिस होती है, ठीक है। पर मैंने बताया ना अभी क्या होती है, तो प्राइमरी चीज है, टेस्टिस होती है मेल के अंदर, ठीक है। और क्या होती है, एसेसरी डक्ट, एसेसरी डक्ट होती है, एसेसरी डक्ट। और क्या होता है, एसेसरी ग्लैंड, एसेसरी ग्लैंड। और क्या होता है जी, एक्सटर्नल जेनिटेलिया, एक्सटर्नल जेनिटेलिया, जेनेलिया नहीं है, जेनिटेलिया है, ठीक है, एक्सटर्नल जेनिटेलिया। एक एक चीज पढ़ेंगे अपन। पहले क्या पढ़ेंगे अपन, पहले अपन टेस्टिस पढ़ेंगे, फिर एसेसरी डक्ट पढ़ेंगे, फिर एसेसरी ग्लैंड पढ़ेंगे, फिर एक्सटर्नल जेनिटेलिया पढ़ेंगे, और अपना क्या हो जाएगा, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम क्या है, कंप्लीट हो जाएगा। तो इस फ्लो के अंदर अपन चलने वाले हैं। सबसे पहले पढ़ेंगे टेस्टिस के बारे में, अपन क्या करेंगे, थोड़ी बातें करेंगे। तो टेस्टिस के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, ठीक है। बाबू क्या हुआ इस तरह को, ज्यादा जूम हो गया, चलो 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 चलो, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहले बात कर लेते हैं टेस्टिस की। टेस्टिस कहां होता है, टेस्टिस होता कहां पर है, ठीक है। बाहर एक स्क्रोटम, एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर के अंदर क्या है, बॉडी के अंदर टे, टेस्टिस होते हैं ना जी, बॉडी के अंदर नहीं होते, बाहर होते हैं, आउटसाइड बॉडी होते हैं। एक एक पाउच जैसी स्ट्रक्चर होती है, एक थैली जैसी स्ट्रक्चर होती है, और उसके अंदर क्या है, टेस्टिस होते हैं, ठीक है। तो टेस्टिस का नंबर कितना होता है पहले तो वो पता होना चाहिए। तो दो नंबर होता है भाई, क्या है, कितने टेस्टिस होते हैं, दो टेस्टिस होते हैं, ठीक है। जोड़े के अंदर होते हैं, पेड़ के अंदर होते हैं, तो दो टेस्टिस हो गए। अब होते कहां पर है ये, ये होते हैं जी एक पाउच के अंदर, ठीक है, एक पाउच के अंदर ये टेस्टिस होते हैं, ठीक है, एक पाउच के अंदर ये टेस्टिस होते हैं, ठीक है। और उस पाउच का नाम क्या है, स्क्रोटम। उस पाउच का नाम क्या है, स्क्रोटम नाम है जी, ठीक है।
ये बात तो ठीक है, बाहर एक थैली जैसी स्ट्रक्चर लटक रही है, उसके अंदर क्या है, दो टेस्टिस है, ठीक बात है। ये बाहर तो एक पाउच जैसी दिख रही है कि एक ही थैली के अंदर क्या है, दोनों है, एक ही थैली के अंदर दोनों है, ठीक है। यहां पर जो टेस्टिस होगा मैं उसको इस साइड में लेके जा सकता हूं, यहां पर जो होगा वो उसको मैं इस साइड में लेके जा सकता हूं। आपको ऐसा लग रहा होगा लेकिन ऐसा होता नहीं है। होता क्या है, होता क्या है वो बता देता हूं आपको। होता क्या है, बाहर ये आपको एक थैली जैसी स्ट्रक्चर दिख रही है जिसको स्क्रोटम बोलते हैं, लेकिन इसके अंदर क्या है, दो थैलियां होती हैं। इसके अंदर दो थैलियां और होती हैं जिनको स्क्रोटल सेक कहा जाता है, स्क्रोटल सेक कहा जाता है, ठीक है। ये दो थैलियां और होती हैं, ठीक है। अब इन स्क्रोटल सेक के अंदर क्या होता है, इन स्क्रोटल सेक के अंदर क्या होता है, टेस्टिस होता है। इन स्क्रोटल सेक के अंदर क्या होता है, टेस्टिस होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि इस वाले टेस्टिस को मैं इस साइड में नहीं लेके जा सकता, इस वाले को मैं इस साइड में नहीं लेके जा सकता, ठीक है। ट्राई करके देख सकते हैं लड़के, ठीक है। इस वाले को इस साइड में ले, वल्गरिटी बिल्कुल नहीं पढ़ा रहा हूं इसलिए, ठीक है। तो इस आप ट्राई करके देख सकते हो, नहीं कर पाओगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये दोनों अलग अलग पाउच के अंदर है, बाहर से एक पाउच है, ठीक है, लेकिन अंदर एक और एक उनके पाउच होता है। यहां तक बात क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो अब देखो, यहां से देखो ये टेस्टिस है, टेस्टिस दिख रहा है आपको, कलर मैं चेंज कर लूं, थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूं, ठीक है। इस टेस्टिस से यहां से एक क्या निकलती है, एक पाइप से निकलती है जिसको बोलते हैं एपिडिडाइमिस। एपिडिडाइमिस के बाद में होती है एक वास डेफरेंस और वो फिर ऊपर की तरफ जाती है, ठीक है, वो फिर ऊपर की तरफ जाती है, ठीक है। आगे मैं डिटेल में बताऊंगा ये वास डेफरेंस, ये सारी चीजें डिटेल में बताऊंगा। अभी आप जस्ट, जस्ट देखो, बस देखो इसको, है ना। इसको मैं थोड़ा सा नीचे कर लूं ताकि मेरे को डायग्राम बनाने में आसानी रहे। चलो, है ना। जो ग्रीन कलर में मैं आपको दिखाया जो है, ये ग्रीन कलर के अंदर यहां पर ये एपिडिडाइमिस है, उसके बाद में वास डेफरेंस है। ये कहां ऊपर कहां जा रहा है, ऊपर कहां जा रहा है, ऊपर पेट के अंदर जा रहा है, ठीक है। तो यहां पर मैं क्या बोल बता दूं कि यहां पर क्या है जी, पेट है बिल्कुल, ठीक है। यहां पर इंसान का क्या है, ये पेट स्टार्ट हो रहा है, ये पेट के अंदर जा रही है। अब कोई कोई पाइप, ठीक है, कोई पाइप किसी चीज के अंदर से जाएगा तो उसको छेद तो चाहिए, ऐसे कहां जाएगा, ठीक है। अगर दीवार ही है तो पाइप अंदर घुसेगा कैसे, नहीं घुस पाएगा ना, तो उसके लिए क्या छेद चाहिए, तो बिल्कुल यहां पर छेद होता है, बिल्कुल छेद होता है। यहां पर क्या होता है, यहां पर छेद होता है, उसमें से ये पाइप जो है ये जाती है, उसमें छेद में से ये पाइप जाती है। और इस छेद को क्या कहते हैं, इस छेद को बोलते हैं जी इंग्वाइनल केनाल। क्या बोलते हैं, इंग्वाइनल, इंग्वाइनल केनाल। ठीक बात है, यहां तक दिक्कत को, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब ये जो ग्रीन कलर के अंदर जो स्ट्रक्चर जा रहा है, जो मैंने आपको बताया कि वास डेफरेंस है, ये अकेला नहीं जाता, इसके साथ में कुछ ब्लड वेसल्स भी होंगी, कुछ नर्व्स भी होंगी, ठीक है। तो ये सारा मिलकर जाएगा, एक बंडल की तरह जाएगा। और इन नर्व्स और ब्लड वेसल्स के अलावा एक मसल भी जाती है जिसका नाम क्या है, क्रीमेस्टर मसल। क्या नाम है, क्रीमेस्टर मसल। क्या नाम है जी, क्रीमेस्टर मसल। अब ये क्रीमेस्टर मसल का काम क्या है, इस क्रीमेस्टर मसल का काम क्या है, ठीक है, जब सर्दी होती है बाहर टेम्परेचर क्या है, कम है, सर्दी होती है उस टाइम पर क्या है, ये जो स्क्रोटम है ये ऊपर उठकर पेट की तरफ आ जाता है, बिल्कुल पेट के एकदम से चिपक जाता है, ठीक है। और जब गर्मी होती है तो ये पीछे एकदम से नीचे चला जाता है, लटकने लग जाता है, ठीक है। गर्मी होगी तो पेट से नीचे जाएगा, लटकने लग जाएगा, और सर्दी होगी तो पेट के पास में आ जाएगा। तो ये ऊपर नीचे हो पाता है किसकी वजह से? इस क्रीमेस्टर मसल की वजह से। ये जो क्रीमेस्टर मसल है ना, ये ऊपर खींचने में और नीचे छोड़ने में हेल्प करती है। किसको? स्क्रोटम को। ये जो स्क्रोटम है ना, सर्दी के टाइम पर क्या होता है, स्क्रोटम जो है वो पेट के बिल्कुल पास आ जाता है। क्यों? क्योंकि बाहर बहुत ज्यादा ठंड है, थोड़ी गर्मी चाहिए तो पेट के पास आ जाएगा, तो शरीर के टेम्परेचर से क्या है, थोड़ी गर्मी मिल जाएगी इसको, इसलिए ये ऊपर की तरफ आ जाता है। कौन सी होती है? क्रीमेस्टर मसल बोलते हैं इसको, ठीक है। तो ये जो ग्रीन कलर में जो दिख रहा है इसमें आपको बहुत सारी चीजें हैं, इसके साथ में क्रीमेस्टर मसल है, ठीक है, और इसके साथ में क्या है आपकी कुछ ब्लड वेसल्स भी हैं, ठीक है। तो ये बंडल पूरा जा रहा है ऊपर की तरफ, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। अब आपने एक चीज देखी होगी कि जो वेट लिफ्टिंग करते हैं, जो जिम विम जाते हैं, ठीक है, वो जब भी कोई वेट उठाते हैं, भारी सामान उठाते हैं, तो क्या करते हैं, यहां पर बेल्ट पहनते हैं, पेट पर क्या है, एक बेल्ट लगा लेते हैं। क्यों लगाते हैं जी? क्या मजा आ रहा है उस बेल्ट को लगाने में? ना जी। क्यों लगाते हैं? इसलिए लगाते हैं, अगर आप अपनी औकात से ज्यादा भारी सामान उठा लोगे, अपनी औकात से ज्यादा भारी सामान अगर आप उठाओगे तो आपकी जो इंटेस्टाइन का जो पार्ट है, जो अंदर का जो सामान है ना, वो इस छेद से बाहर आ जाएगा, इस छेद से नीचे आ जाएगा, ठीक है। उसको क्या बोलते हैं? इंग्वाइनल हर्निया बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इंग्वाइनल हर्निया कहा जाता है। ये एक मेडिकल कंडीशन है, ठीक है, एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, बता रहा हूं, ठीक है। इंग्वाइनल हर्निया उसको कहा जाता है, ठीक बात है। चलो यहां तक बात क्लियर हो जानी चाहिए सबको, क्लियर है, ठीक है। अब ये चीजें, एक चीज आपको दिमाग में आ रही है कि भाई इसको पेट के अंदर ही रख देते टेस्टिस को, जैसे फीमेल के अंदर ओवरीज जो है उनको पेट के अंदर रखा गया है, ठीक है, अंदर रखा गया है, इसको भी पेट के अंदर ही रख देते हैं, क्या दिक्कत है, इनको बाहर क्यों लटकाया गया है? इसलिए, इसलिए लटकाया गया है क्योंकि, क्योंकि स्पर्मेटोजेनेसिस के लिए, स्पर्म फॉर्मेशन के लिए, स्पर्म फॉर्मेशन के लिए, ठीक है, it sperm formation, formation requires, requires temperature, less temperature two, two to 2.5 degree Celsius less temperature, temperature than body, ठीक है। इसलिए इसको क्या है, इसलिए इसको क्या है, बाहर रखा गया है। स्पर्म फॉर्मेशन के लिए, स्पर्म फॉर्मेशन के लिए 2 से 2.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो है वो कम चाहिए, ठीक है, इसलिए स्क्रोटम के अंदर इसको रखा गया है। यहां तक बात क्लियर है सबको, ठीक है। अब टेस्टिस की अपन लंबाई चौड़ाई की बात कर लेते हैं, तो लेंथ कितनी होती है टेस्टिस की?
लेंथ कितनी होती है? चार से पांच सेंटीमीटर क्या होती है? लेंथ होती है। विड्थ कितनी होती है जी? विड्थ कितनी होती है? दो से तीन सेंटीमीटर क्या होती है? विड्थ होती है। यहां तक बात क्लियर है। शेप भी बता दूं, शेप कैसा होता है टेस्टिस का? शेप होता है जी ओवल, ओवल शेप होता है, ठीक है। अब बात करते हैं अपन, ये तो जनरल बातें हो गई, ठीक है। अब अपन ये तो टेस्टिस को मैंने बाहर से दिखा दिया आपको, अब टेस्टिस को अंदर से देखते हैं, ठीक है। टेस्टिस का स्ट्रक्चर अंदर से कैसा दिखता है उसकी बात कर लेते हैं। चलो जी, ठीक है, तो ध्यान से सुनना भाई, ध्यान से सुनना, ठीक है। टेस्टिस की सबसे बाहर की बाहर की जो लेयर है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं ट्यूनिका वेजेनलिस। क्या बोलते हैं? ट्यूनिका, ट्यूनिका वेजेनलिस, वेजेनलिस, ठीक है। ट्यूनिका वेजेनलिस के अंदर एक और लेयर होती है, एक और लेयर होती है, ठीक है। ये थोड़ी सही नहीं बनी, इसको वापस बनाते हैं। इसके अंदर एक और लेयर है, इसको क्या बोलते हैं? ट्यूनिका एल्बुजीनिया, ट्यूनिका एल्बुजीनिया, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। बाहर की बाहर की जो लेयर है, काफी गर्मी है ना, बाहर की बाहर की जो लेयर है उसको बोलेंगे ट्यूनिका वेजिनलिस, ठीक है। उसके अंदर की जो लेयर है उसको बोलेंगे ट्यूनिका एल्बुजीनिया। अब इस टेस्टिस के अंदर क्या है, इस टेस्टिस के अंदर कितने कमरे होते हैं? ढाई सौ कमरे होते हैं इसके अंदर, ठीक है। ढाई सौ कमरे होते हैं। ऐसे समझो कि इसके अंदर क्या है, ढाई सौ क्या है, कमरे हैं, ठीक है। तो मैं बना देता हूं, ये एक कमरा, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, ठीक है। तो अपन सारे नहीं, अपन को पढ़ना है तो अपन बना रहे हैं, ठीक है। तो इतने बना दिए। क्या है, कितने होते हैं? टू फिफ्टी होते हैं इनका नंबर। इनका नाम क्या है? Testicular, testicular lobule, testicular lobule बोलते हैं इनको। लोब्यूल कितने होते हैं जी ये? टू फिफ्टी, ढाई सौ होते हैं ये, ठीक है। अब इन टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर रहता कौन है, इन कमरों के अंदर रहता कौन है? इनके अंदर एक से तीन लोग रहते हैं, एक से तीन लोग इनके अंदर रहते हैं। कौन होते हैं वो लोग? वो लोग कौन होते हैं? एक से तीन लोग जो रहते हैं वो कौन होते हैं जी? वो कौन होते हैं? वो होते कौन हैं? वो होते हैं सेमाइनीफेरस ट्यूब्यूल। कौन? सेमाइनीफेरस ट्यूब्यूल, ठीक है। इनका नंबर कितना होता है? एक से तीन, ठीक है, एक से तीन सेमाइनीफेरस ट्यूब्यूल रहते हैं। अब यहां से क्या होगा, अब यहां से क्या होगा, यहां से निकलेंगी पतली पतली पाइपें निकलेंगी। यहां से क्या निकलेंगी? पतली पतली पाइप निकलेंगी। पतली पतली पाइप भी निकाल देते हैं जी, ये लो अभी निकाल देते हैं। कलर थोड़ा सा मैं ले लूं कि जो आपको सही से दिखे ना। पतली पतली पाइप निकलेंगी यहां से, ठीक है। यहां से क्या है, पतली पतली पाइप निकलेंगी, बहुत सारी पतली पतली पाइप निकलेंगी। ये निकली बहुत सारी, बहुत सारी पतली पतली पाइप निकलेंगी, ठीक है।
निकल गई जी। अब ये बहुत सारी पतली पतली पाइप आएंगी और एक जगह आके इकट्ठी हो जाएंगी। अब बहुत सारी पाइप आकर एक जगह इकट्ठी होंगी तो एक जाल सा बन जाएगा, एक जाल सा बन जाएगा, ठीक है। ये बहुत सारी पतली पतली पाइप जो है वो इकट्ठी हो जाएंगी और एक जाल सा बना लेंगी। इस जाल को क्या बोलते हैं? इस जाल को बोलते हैं दोस्त रेटिटेस्टिस। क्या बोलते हैं? रेटिटेस्टिस, ठीक है। अब ये जाल तो बन गया, अब ये जाल बन गया, अब ये जो जाल है, जो पतली पतली पाइपें हैं, इनका जो जाल जो है ये पूरा एक बड़े पाइप के अंदर खुलेगा। इस बड़े पाइप, बड़े पाइप के अंदर खोल देते हैं जी इसको, ठीक है। ये एक बड़े पाइप के अंदर खुलेगा, ठीक है। इस बड़े पाइप को क्या बोलते हैं? इस बड़े पाइप को क्या बोलते हैं? वास एफरेंसिया। क्या बोलते हैं? वास इफरेंसिया, इफरेंसिया, ठीक है, वास इफरेंसिया। इस बड़े पाइप को क्या बोलते हैं? वास इफरेंसिया। अब ये वास एफरेंसिया जो है ना, ये किस में खुलेगा? ये एक कोइल्ड पाइप के अंदर खुलेगा, एक कोइल्ड पाइप के अंदर खुलेगा। और उस कोइल्ड पाइप का नाम क्या होगा? उस कोइल्ड पाइप का नाम क्या होगा जी? उस कोइल्ड, कोइल्ड मतलब कोइल है, ठीक है, ऐसे कोइल है, ठीक है। इस कोइल्ड पाइप का नाम क्या होगा? इपीडिडाइमिस। क्या नाम होगा इसका? इपीडिडाइमिस, इपीडिडाइमिस, ठीक बात है, इपीडिडाइमिस के अंदर खुल गया। अब ये जो कोइल्ड पाइप है ये किस में खुलेगा? ये एक और पाइप में खुलेगा जिसका नाम थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था। क्या नाम बताया था मैंने? उसका नाम क्या है? वॉस डेफरेंस। क्या है? वास डेफरेंस। वास डेफरेंस के अंदर खुल जाएगा। यहां पर इस डायग्राम के अंदर मैंने आपको बताया था कि ये जो ग्रीन में है ये क्या एपिडिडाइमिस है, उसके बाद में क्या वास डेफरेंस है। ऐसा ही ये स्ट्रक्चर पूरा क्या है आपका टेस्टिस का है, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसको कम जूम करके आपको दिखाऊं, ये स्ट्रक्चर है। अब मैं इसको समझा देता हूं आपको, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर समझ गए ना आप, इस चैप्टर के अंदर आपको मजा आ जाएगा। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है वो पूरा आपको समझ में आ जाएगा। इस ये डायग्राम ही है मेन, ठीक है। तो इसको ध्यान से, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना इसको, ठीक है। चलो ध्यान से सुनना। टेस्टिस है, टेस्टिस आप समझते हो, ठीक बात है। अब उसके बाहर की, बाहर की जो लेयर है उसको क्या बोलते हैं जी? ट्यूनिका वेजिनलिस बोलते हैं। सबसे बाहर की जो लेयर है उसको क्या बोलते हैं? Tunica vaginalis. Tunica vaginalis के अंदर की जो लेयर है उसको क्या बोलते हैं? Tunica albuginea. यहां तक बात क्लियर है, कोई भी दिक्कत नहीं। अब इसके अंदर ट्यूनिका एल्बुजीनिया, ये दो बाहर की क्या है दीवार है, अंदर क्या है कमरे हैं। कितने कमरे हैं? कितने कमरे हैं? कितने कमरे हैं? ढाई सौ कमरे हैं। उन ढाई सौ कमरों को क्या बोलेंगे? टेस्टिक्यूलर लोब्यूल बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? Testicular lobule. और ये कितने होते हैं? नंबर कितना है इनका? ढाई सौ, ठीक है, टू फिफ्टी, ठीक है। अब देखो, अब इन कमरों के अंदर रहता कौन है? एक से तीन लोग रहते हैं, एक से तीन लोग रहते हैं एक कमरे के अंदर, एक से तीन लोग, ठीक है। ये लोग कौन है? ये लोग हैं जी सेमाइनीफेरस ट्यूब्यूल। कौन है? सेमाइनीफेरस ट्यूब्यूल। कितना नंबर? एक से तीन नंबर है, ठीक है। अब जो सेमाइनीफेरस ट्यूब्यूल है ना, जो ग्रीन कलर के अंदर जो सेमाइनीफेरस ट्यूब्यूल है, यहां से निकलेंगी पतली पतली पाइप। क्या निकलेंगी? पतली पतली पाइप निकलेंगी, ठीक है। बहुत सारी पतली पतली पाइप निकलेंगी और एक जाल सा बना लेंगी, एक जगह आकर इकट्ठी हो जाएंगी और क्या बना लेंगी? एक जाल सा बना लेंगी। उस जाल को क्या बोलेंगे? रेटिटेस्टिस बोलेंगे। अब ये जो पतली पतली पाइपों का जो जाल है, ठीक है, जो रेटिटेस्टिस है, ठीक है, ये खुलेगा एक बड़े पाइप के अंदर, एक बड़े पाइप के अंदर खुलेगा जिसको क्या बोलते हैं, वास इफरेंसिया। क्या बोलेंगे, वास एफरेंसिया बोलेंगे, ठीक है। अब ये जो वास एफरेंसिया जो है ना दोस्त, ये कहां खुलेगा, ये खुलेगा एक कोइल्ड पार्ट के अंदर। उस कोइल्ड पार्ट का नाम क्या है, इपीडिडाइमिस। ये इपीडिडाइमिस भी तीन, इसके अंदर तीन रीजन्स हैं, कॉर्पस, कैपट और कोडा, ठीक है। ये इतना मतलब कुछ नहीं पूछा जाएगा ना। इपीडिडाइमिस, इपीडिडाइमिस किसमें खुलेगा, वो खुलेगा वास डेफरेंस के अंदर खुलता है, ठीक बात है। यहां तक बात समझ में आ गई होगी आपको। तो इसी के साथ ही क्या है अपना टेस्टिस वाला पार्ट है ना, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर मैंने क्या बताया आपको कि टेस्टिस पढ़ेंगे, एसेसरी डक्ट पढ़ेंगे, एसेसरी ग्लैंड पढ़ेंगे और एक्सटर्नल जेनिटेलिया पढ़ेंगे। टेस्टिस अपन क्या है पढ़ चुके हैं, ठीक है। और एक बात और बताऊं आपको, अपन ने एसेसरी डक्ट भी पढ़ ली। अब आप बोलोगे भैया कहां पढ़ी, यहां पढ़ी थी अपन ने, ठीक है। एसेसरी डक्ट, ये वास एफरेंसिया, एपिडिडाइमिस, ठीक है, वो उस डिफरेंस क्या एसेसरी डक्ट है, ठीक है। एसेसरी डक्ट भी अपन कर चुके हैं। एसेसरी ग्लैंड, एसेसरी ग्लैंड और एक्सटर्नल जेनिटेलिया की अपन बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। इस लेक्चर के अंदर अपन ने क्या पढ़ा, इंट्रोडक्टरी पार्ट पढ़ लिया और अपन ने टेस्टिस की अपन ने बात कर ली, ठीक है। तो लेक्चर जैसा भी लगे, ठीक है, वीडियो को लाइक करना है और अपनी जो सबको अपना क्या है नाम कमेंट सेक्शन में सबका नाम मुझे दिखना चाहिए, ठीक है। आप जितना ज़्यादा सपोर्ट करोगे यार उतना ज़्यादा मुझे मजा आएगा, उतना ही अच्छा मैं कंटेंट आपको दे पाऊंगा, ठीक है। ठीक है, तो बाकी आ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलेंगे, ठीक है। और ये अपना फर्स्ट लेक्चर था, आ, जो भी आपको कुछ भी इंप्रूवमेंट की लगी तो इंप्रूवमेंट अपन कर लेंगे। जो भी आपको लगे कि हाँ यहाँ इंप्रूवमेंट हो सकता है वहाँ इंप्रूवमेंट करने की पूरी कोशिश रहेगी। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब किए बिना देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट सेक्शन में कमेंट तो आपको करना है ही, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए पढ़ते रहो।